कि PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट को हम जल्दी कैसे लिंक करवा सकते हैं। और यही एक तरीका है जिस तरीके से आप अपने PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट को जल्दी से जल्दी लिंक करवा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट को जल्दी कैसे लिंक करवाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमें अपने PF ACCOUNT की केवाईसी करना पड़ती है और PF ACCOUNT की केवाईसी करने के लिए हमें तीन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है और वो डॉक्यूमेंट है PAN card, बैंक अकाउंट और आधार कार्ड। अब आधार कार्ड को तो हम अपने PF ACCOUNT में ऑनलाइन लिंक नहीं कर सकते, लेकिन PAN card और बैंक अकाउंट को हम अपने PF ACCOUNT में ऑनलाइन लिंक कर सकते हैं। इसके लिए हमें इन दोनों डॉक्यूमेंट को लिंक करने की रिक्वेस्ट को ऑनलाइन सबमिट करना पड़ता है। अब वो रिक्वेस्ट जाती है हमारे एम्प्लॉयर के पास और जब हमारा एम्प्लॉयर उस रिक्वेस्ट को अप्रूव कर देता है तब हमारे PF ACCOUNT me bank account और PAN card दोनों ही लिंक हो जाते हैं। लेकिन PF ACCOUNT में इन डॉक्यूमेंट को लिंक होने में काफी समय लगता है, जिस वजह से पीएफ मेंबर्स परेशान हो जाते हैं और उसके बाद वो यही सवाल पूछते हैं कि PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट को हम जल्दी कैसे लिंक करवा सकते हैं। अब पीएफ मेंबर्स इन डॉक्यूमेंट को जल्दी इसलिए लिंक करवाना चाहते हैं क्योंकि PF ACCOUNT में ये दोनों डॉक्यूमेंट लिंक होने के बाद ही पीएफ मेंबर्स अपने PF ACCOUNT से पैसा निकाल पाएंगे। तो अगर बात करें कि PF ACCOUNT में इन डॉक्यूमेंट को जल्दी कैसे लिंक करवाएं, तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप अपने PF ACCOUNT में जब PAN card और बैंक अकाउंट को लिंक करने की रिक्वेस्ट को सबमिट करेंगे तब वो रिक्वेस्ट आपके एम्प्लॉयर के पास जाएगी और आपका एम्प्लॉयर जब उस रिक्वेस्ट को अप्रूव कर देगा तब आपके PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट लिंक हो जाएंगे। यानी कि आपके PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट कितने दिनों में लिंक होंगे ये पूरी तरह से आपके एम्प्लॉयर के अप्रूवल पर निर्भर करता है। तो अब आप यहाँ पर यह समझिए कि इन डॉक्यूमेंट को PF ACCOUNT में जल्दी लिंक करवाने का तरीका क्या है और आपको क्या करना है। तो जब आप अपने PF ACCOUNT में इन डॉक्यूमेंट को लिंक करवाने की रिक्वेस्ट को सबमिट करेंगे तब आपको अपने एम्प्लॉयर से कांटेक्ट करना है और अपने एम्प्लॉयर को ये बताना है कि मैंने अपने PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट को लिंक करने की रिक्वेस्ट को सबमिट किया है, प्लीज आप उस रिक्वेस्ट को जल्दी से जल्दी अप्रूव कर दीजिए। इस तरीके से आपको अपने एम्प्लॉयर से बात करना है। तो जब आप अपने एम्प्लॉयर को इस बात की जानकारी दे देंगे तब काफी ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपका एम्प्लॉयर इस रिक्वेस्ट को जल्दी से जल्दी अप्रूव कर दे और आपके PF ACCOUNT में ये दोनों डॉक्यूमेंट जल्दी से लिंक हो जाए। और यही एक तरीका है जिस तरीके से आप अपने PF ACCOUNT me pan card और बैंक अकाउंट को जल्दी से जल्दी लिंक करवा सकते हैं। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो के जरिए PAN CARD और बैंक अकाउंट को जल्दी लिंक करवाने का तरीका मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।